हाई फ्रेंड्स मैं हूँ अपकी होस्मता वेलकम टू कालिमिच दुस्तों अंडा प्रोटीन का रीच सोस है तो हमें इसे प्रेगफास्स में इंक्रूड करना चाहिए बड़ अक्सर हम सिर्फ ओमलेट, हाफ फ्राय, फूल फ्राय यही बना पाते हैं तो आज हम अंडे का इस्तमाल करके एक इंट्रेस्टिंग ब्रेकफास्स रेसिपी बनाएगी जो है एग मेयो सान्विच एग मेयो सान्विच बनाने के लिए हम लेंगे दो हाड़ बॉल्ड ए फाइनली चॉपट, एक हरी मिर्च फाइनली चॉपट, तीन से चार लिसन की कलिया फाइनली चॉपट, एक टीजपून, फ्रेशली ग्राउंड ब्लैक मिर्च काप आवने तीजपून, द्राइए म enzyंगो पावडर याने की हम्चूर, आधा टीबिल स्पून टॉमेटो एक टी स्पून नमक, दू प्रोसेस चीज क्यूब्स और बटर, सबसे पहले हम पैन को थोड़े पेल से ग्रीस कर लेते हैं, इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून बटर, बटर को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं, पटर में हम डालेंगे लसन और हरी मिर्च, लसन को हम हल्का ब्राउन होने देंगे, लसन ब्राउन हो गई है, अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्यास, प्यास को हम नरम होने तक बुनेंगे, लगभग दो मिनिट में प्यास नरम हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर, टमाटर को हम पूरी तरह से गल्ले तक पकाएंगे, टमाटर जल्दी गलने के लिए हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून दमक, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, और इसे हम ड़क के पकाएंगे, जब तक हमारे टमाटर पक रहें, तब तक मैंने अंडे के वाइट पार्ट को छोटे टुकड़ों में काट लिया है, आप चाहे तो यल्लो पार्ट कम्प्लीटली स्कीप कर सकते हैं आपके सांडविच में, बट मैं इन्हें इस्तिमान करने वाली हूँ, तो मैं ये यल्लो पार्ट को फोक से मैश कर लेती हूँ, मैंने टमाटर को धीमी आज पर पकाया था, इन्हें सॉफ्ट होने में मुझे पार्ट से छे मिनिट लगे, अब हम इसमें डालेंगे काली मेच पाउडर, ड्राय म्लागो पाउडर, इन्हें भी हम एक मिनिट तक भूलेंगे, अब हम इसमें डालेंगे अंडे, अंडों को हम जिस्ट मिक्स करके ग्यास बन कर देंगे, ये एग मिक्स्चर ठंडा होने के बाद मैंने इसे एक बूल में निकाल लिया है, अब हम इसमें डालेंगे टोमाटो केचब, म्योनीज, आएए इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, हमारा सैंडविच का फिलिंग तयार है, मैंने इक ग्रील पान गरम होने के लिए रखा है, आएए तक तक सांडविच इसको असेंबल कर लेते हैं, एक ब्रेड स्लाइस पे हम लगाएंगे बटर, हम इस पे अच्छे से बटर लगाएंगे, इस पे हम डालेंगे सैंडविच का फिलिंग, इस पे हम थोड़ा चीज ग्रेट करके डालेंगे, दूसरे स्लाइस से हम इसे बन कर देंगे, इसी तरह से हम बाकी के सैंडविच इस पे रेडी कर लेते हैं, हमारा ग्रिल पान अच्छे से गरम हो गया है, आए अब इस पे डाल देते हैं बटर, बटर को अच्छे से फेला लेते हैं, और हम इस पे रखेंगे हमारा सैंडविच, सैंडविच को हम दोनों तरफ से अच्छे से गरिल करना है, सैंडविच के उटपर के सैट बटर लगा लेते हैं, सैंडविच को अभी हम पलट देंगे, वाव, बहुत अच्छे से ये गरिल हो गया है, करीब दो मिनिट तक मैंने इसे एक साइट पर गरिल किया था, साइट से भी थोड़ा बटर डाल देते हैं, ये सैंडविच हमारा गरिल हो गया है, आए अभी इसे प्लेट में निकाल लेते हैं, ये हमारे सैंडविचेस बिल्कुल रेडी है, आए इन्हें अभी सर्फ कर लेते हैं, दोस्तों आपकी शाम को मज़दार बनाने के लिए तयार है एक मियो सान्विच, सर्फ किजिए इसके साथ गर्मा गरम स्ट्रॉंग कॉफी, और हमें बताईए आपको ये रेसिपी कैसी लगी काली मिर्चपाइस्पिता.com पर, तिल देन, कीप वचिंग, इन्जोई कुकिंग, बाबाई